यह अधिया है आधम टेशकी निव से जिसमें आपको देता हूं हॉलिवुट और सोपीरो मुविस और सोपीरो टीवी स्री आधि सारे नियोज तो आधि मैं आपके लिए मारवल डीच और कहीं ऑस्तों हुलिवुड मुवी से लेडिट कहीं ऑस्तों नियोज लेकर आया हूं पर उससे पहले आप अपने प्यार और सबोर के साथ इस वीडियो को भी लाइक हैं पूरा कर देना तो गाइस अब बिना टेम बेस करें स्टार्ट करते हैं तो करिस आपके पहली गुनियोज है हल्की सोलो मोजी को लेकर तो कर सोजी देना पूलकी सोलो मोजीच और मारवलर चुडियोओ को सोलो मोजी रशकाभी अभी भी Marvel Studios के अंडर नहीं है इन सब करेक्टर की सोलो मुवी के फिल्म राइड सभी यूनिवर्सल के पास भी है जिस वह से Marvel Studios इन सभी करेक्टर पर सोलो मुवी नहीं बना सकता फिलाल अभी MCU कॉस्मिक वेबसाइट की रिपोर्ट के अगॉर्डिंग नेमोर और हलक के करेक्टर के फिल्म राइडस फाइनली Marvel Studios फिर वार रिवर्टिट हो गए हैं जिसके वह से Marvel Studios अपनी मुवी में जैसे Black Panther 2 में नेमोर के करेक्टर को इंक्लूट कर पाएगा यही नि इसी वह से मार्वल ने सड़नली सी हलकी डिजनी बुलर सीरीज को अनॉंस करा है जिसके अगॉर्डिंग ऐसा माना जा सकता है कि अब अब फुल फ्रीडम होने के वएसे मार्वल स्टोडियोस हलकी सोलो मुवी पर भी वर्क कर सकता है वैसे इससे पहले हलक एक्टर मार्फेलों ने हल्क बुलूरीन मुवी के लिए इंटरस्ट दिखाये था तो गई सब देखते हैं कि के विच्टर के क्लिए क्लिए क्या सोच दी है जिसमें फर्स्ट ये अपडेट है कि व्लैक एड़म मुवी की सूटिंग इस समर से स्टार्ट होने वाली है फिलाल इसके अनॉस्मेंट उन्होंने ये वीडियो पोस्ट करके करी है यहीनि इसे के साथ ही ड्वेन जॉनसन ने अपने इंस्टरगाम हैंडल पर ये दो अगली नूस हैं में क्विक सिल्वर को रिटन को लेकर बैसे अभी तो वांडर विजन टीवी सिरीज में क्विक सिल्वर का रिटन तो पूरी तरह से पॉसिबल नहीं है लेकिन इस टीवी सिरीज में क्विक सिल्वर को लेकर कुछ ना कुछ जरूर दिखाया जा सकता है जि इसका अगर्ण यह confirm जरूर है कि इस TV सिरीज में Quicksilver को return लाया जाएगा या उससे related कम से कम कुछ तो hint दिया जरूर जाएगा बैसे इसके बाद एक और बात यह confirm हो गई है कि इस TV सिरीज में WandaVism के kids wickan और speed अपियर होंगे बैसे इससे पहले Quicksilver actor Aaron Taylor Johnson ने ऐसे इन दिये थे कि Marvel Studios के कुछ लोग उनके साथ अभी भी touch में है तो guys देखते हैं कि Quicksilver कभी ना कभी MCU में return हो गा या नहीं अगली news है upcoming superhero movies की shooting को लेकर तो guys यह year तो नहीं लेकिन अगले year 2021 में बहुत सी बड़ी-बड़ी बैसे यह सभी superhero movie अगले year release होने वाली है लेकिन किस डेट को कभ इस्टार्ट होगी उसको लेकर कुछ update आई है जिसमें DC की Batman movie की shooting already start हो चुकी है जिसके खुद update दी है अक्टर Jeffrey Wright ने अपने Twitter handle पर यह post करके जो फिलाल Batman movie में Commissioner Gordon का role play कर रहे है इसके अगले year Marvel और DC मिलकर साथ movie release करने वाले है और अगर इनमें Disney Plus की TV series और DC की TV series को add कर दिया जाए तो इतना धेर सारा content अगलिया release होने वाला है कि अगले साल हम बहुत यहाद विजी होने वाले है अब अगली कुछ news है other Hollywood project को लेकर तो कल 6 जन्मेरी को The New Matten movie का new trailer release होने वाला है जिससे पहले यह update आई है कि New Matten movie PG-13 rating में release होगी बैसे यह movie पहले भी Fox के under कभी R-rated rating में release होने वाली नहीं थी इसके लाबा अभी हाली में release होने वाले PS5 को लेकर यह rumor news आई है कि PS5 पिछली PS वर्जन के साथ ही compatible होगा यही नहीं अभी Hollywood के writer डिरेक्टर केविन स्पित ने ऐसे इन दी हैं कि वो मॉल रैट्स movie के sequel पर वर्क कर रहे हैं तो इस तरह से यही थी आज की सभी news और information आई होगी वैसे अगर आप मेरे को पहली बार बोलते हैं अगर आप नहीं तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो ज़रूरी सब्सक्राइब करें क्योंकि यहां पर मैं ऐसी आपके लिए लेकर आता रहता हूं तो गाइस मैं अंकित मिलता हूं से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए ठैंक यू एंड बाए